नमस्कार, next nine news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। उत्तर प्रदेश की सियासत लगातार गर्माती हुई नजर आ रही है, क्योंकि अस्सी लोकसभा सीटों वाले यूपी में अब लगातार उम्मीदवारों के नाम फाइनल होते हुए नजर आ रहे हैं। तमाम पार्टियां अब अपने उम्मीदवारों को लेकर घोषणा कर रही हैं, लेकिन इस दौरान देखने के लिए मिला है कि समाजवादी पार्टी छह सूची जारी कर चुकी है और इन छह सूची में लगभग चार सूचियों में AkhileshYadav उम्मीदवारों को बदल चुके हैं। सवाल लगातार ये बनता हुआ नजर आ रहा है कि क्या अखिलेश अब अपने फैसले पर पछता रहे हैं। अगर बात की जाए यहाँ पर नगीना सीट की, तो नगीना सीट पर भी chandrashekhar azad और AkhileshYadav के बीच सियासी जंग देखने के लिए मिल रही है। chandrashekhar azad, जिन्हें पूरी उम्मीद थी कि शायद इंडिया गठबंधन में शामिल होने के लिए अखिलेश की तरफ से पहल की जा सकती है, बार बार आजाद अपने बयानों में इस बात को कह भी रहे थे कि अखिलेश उनके बड़े भाई के समान है, लेकिन वही AkhileshYadav chandrashekhar azad के खिलाफ नगीना सीट पर उम्मीदवार को उतार देते हैं और बस फिर क्या था, chandrashekhar azad अब अपने ही भाई के खिलाफ होते हुए नजर आ रहे हैं। जानकारी दे दें, पहले नगीना सीट पर खुली चुनौती देते हुए आजाद नजर आए AkhileshYadav को। इसके बाद कहा गया कि chandrashekhar azad अब सिर्फ नगीना सीट नहीं बल्कि उत्तर प्रदेश की दस से बारह सीटों पर उम्मीदवारों को उतारने वाले हैं। लेकिन सबसे ज्यादा हैरान कर देने वाली खबर यह है कि अब chandrashekhar azad न केवल अखिलेश के वोट बैंक को काटने का काम कर रहे हैं, बल्कि अब वे उनकी पार्टी में सेंधमारी भी करते हुए नजर आ रहे हैं। उनके करीबियों को अब अपनी तरफ करने की कोशिश कर रही है और इसकी शुरुआत chandrashekhar azad ने की समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव रहे azam khan से। दरअसल आपको बता दें कि azam khan के बेटे अदीब से कुछ समय पहले ही आजाद ने फोन पर बातचीत की और अब खबर सामने आ रही है कि chandrashekhar azad azam khan से मुलाकात करने के लिए सीतापुर जेल जाने वाले हैं। दरअसल आपको बता दें कि chandrashekhar azad ने azam khan को लेकर ये साफ तौर पर कहा है कि उनके साथ नाइंसाफी हो रही है। जिस तरह से सपा प्रमुख उन्हें लगातार नजरअंदाज करते हुए नजर आ रहे हैं, इसका अब कहीं ना कहीं जो भरपाई है वो AkhileshYadav को करनी ही पड़ेगी। जानकारी दे दें कि उनतीस जून साल दो हज़ार तेईस को जब chandrashekhar azad पर हमला हुआ था यूपी के सहारनपुर में, इस दौरान देखने के लिए मिला था कि आजाद से azam khan उनके घर जाकर मुलाकात करते हुए नजर आए थे और जब azam khan को जेल हुई थी तब भी आजाद ने काफी ज्यादा कोशिश की कि वे उनसे मुलाकात कर सके, लेकिन कोर्ट ने इस बात की इजाजत नहीं दी। लेकिन अब azam khan को कहीं ना कहीं chandrashekhar azad अपनी तरफ करने की कोशिश कर रहे हैं। जहां एक ओर AkhileshYadav अब तक azam khan पर कुछ भी बोलते हुए नजर नहीं आए, तो वहीं अब chandrashekhar azad azam khan को अपनी तरफ करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन AkhileshYadav इस चीज को समझ चुके हैं। सूत्रों की माने तो कहा जा रहा है कि अब AkhileshYadav रामपुर सीट से azam khan के किसी करीबी को टिकट दे सकते हैं। पहले नाम यहां पर सामने आ रहा था azam khan की बहू सिद्रा अदीब का, लेकिन अब खबर सामने आ रही है कि azam khan की मुंह बोली बेटी एकता कौशिक को AkhileshYadav टिकट दे सकते हैं। ऐसे में जहां एक ओर azam khan को अपनी तरफ करने की कोशिश लगातार chandrashekhar azad कर रहे हैं, तो अब अखिलेश भी कहीं ना कहीं नाराज azam khan को मनाने की कोशिश करते हुए नजर आ रहे हैं। देखना काफी अहम रहेगा कि आखिरकार रणनीति किसकी काम आती हुई नजर आएगी। क्या azam khan अब वाकई में नगीना सीट पर कोई बड़ा फेरबदल करते हुए नजर आ सकते हैं? देखना काफी ज्यादा अहम रहेगा। फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए next nine news के साथ।